दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे इस नए वीडियो में। आज हम डिस्कस करेंगे C R C I G C regulation 2023 का Chapter 4, जो कि है Protection Code के ऊपर। तो बेसिकली हम यहाँ पे किस तरीके के प्रोटेक्शन की बात कर रहे हैं ये देखते हैं। अगेन जो हमारा फॉर्मेट है वो क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में ही रहेगा। तो कोई भी इलेक्ट्रिकल जो हमारा ग्रिड है वो काफ़ी सारे इलेक्ट्रिकल सिस्टम से मिलकर बना है। तो किसी भी इलेक्ट्रिकल सिस्टम के अंदर कोई भी इलेक्ट्रिकल फॉल्ट आ सकता है। तो जनरली फॉल्ट कौन से होते हैं, जैसे ओवर करंट हो गया, ओवर वोल्टेज हो गया, डिफरेंशियल फॉल्ट हो गया, डिस्टेंस फॉल्ट हो गया, under frequency over frequency fault हो गया, जनरेटर फॉल्ट हो गया, motor fault, transformer fault, ground fault, कई तरीके के फॉल्ट है जो इलेक्ट्रिकल सिस्टम में होते हैं। तो इन सिस्टम से हमारा जो आ, बाकी का ग्रिड है उसकी सेफ्टी और उसकी रिलायबिलिटी पे कोई प्रॉब्लम ना आए, तो उस टाइम पे उस फॉल्टी सिस्टम को आइसोलेट करना और जो नेसेसरी एक्शंस लेनी है जिससे कि बाकी की सिस्टम की सिक्योरिटी को इंश्योर किया जा सके, तो इसके लिए प्रोटेक्शन सिस्टम बनाया जाता है। तो उस प्रोटेक्शन सिस्टम के बारे में यहाँ पे बात की जाएगी। तो फर्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि ये प्रोटेक्शन जो कोड है या किस पे फोकस रहेगा। तो जो इस तरीके के प्रोटेक्शंस रहेंगे उन प्रोटेक्शंस के प्रोटोकॉल क्या है, उनकी सेटिंग्स क्या है, उनका ऑडिट प्लान क्या है, कितना टाइम में उनकी ऑडिट होनी है, उनकी ऑडिट कौन करेगा, उसके ऑडिट को रिव्यू कौन करेगा, तो इस तरह की बातें इस कोड में डिस्कस की गई है। अब नेक्स्ट है हमारा कि हमको यूनिफॉर्म प्रोटेक्शन प्रोटोकॉल की जरूरत क्यों है ग्रिड के यूजर्स के लिए। अब जैसे जानते हैं कि हमारे ग्रिड में वेरियस काइंड ऑफ जो इलेक्ट्रिकल सिस्टम कनेक्टेड है, मतलब जनरेटर साइड से भी कनेक्टेड है, ट्रांसमिशन लाइन से भी कनेक्टेड है, यूजर साइड से भी कनेक्टेड है। तो अलग-अलग यूजर्स का अलग-अलग इलेक्ट्रिकल सिस्टम का अलग-अलग प्रोटेक्शंस होते हैं। तो वो सब जब भी कोई फॉल्ट अगर आ रहा है तो वो सब एक अच्छे से सिंक्रोनाइज वे में काम कर सके। अगर वो यूनिफॉर्म प्रोटोकॉल्स रहेंगे हमारे पास तो वो सब सिंक्रोनाइज वे में काम कर पाएंगे। तो आइए देखते हैं इसके बेनिफिट्स कौन-कौन से हैं। तो जो हमारे पास अगर कोई, कोई भी फॉल्ट अगर आ रहा है तो उस टाइम पे हमारा मेन और मशीन को हमारा हमको सेफ्टी को इंश्योर करना है, इसके लिए हमको यूनिफॉर्म प्रोटोकॉल चाहिए। अगर कोई इलेक्ट्रिकल सिस्टम आइसोलेट होता है, मतलब कोई इलेक्ट्रिकल सिस्टम अगर फॉल्ट आता है तो उसको आइसोलेट होना चाहिए। हमारे पास रिकॉर्ड होना चाहिए जो भी प्रोटेक्शन सेटिंग्स है, अगर कॉमन रहेगा हमारे पास तो हम जो हमारी लर्निंग्स रहेगी किसी भी एक प्रोटेक्शन के की सेटिंग्स से, मतलब कितने वैल्यूज़ पे उससे सेट करके रखना है, तो उसको हम किसी दूसरी जगह भी यूज़ कर सकते हैं। तो कॉमन होने से यह एडवांटेज रहेगा। हमको ये इंश्योर करना है कि हमारा जो प्रोटेक्शन सिस्टम है वो सिंक्रोनाइज वे में काम करे। जैसे कि अगर जनरेटर साइड से कोई फॉल्ट आता है तो उस टाइम पे जो नियरेस्ट सब स्टेशन है उसके भी प्रोटेक्शन सिस्टम को एक्ट करना है, जिससे कि वो जनरेटिंग सिस्टम वाला कंप्लीटली आइसोलेट हो सके फॉल्ट। तो इस तरीके से अगर वो यूनिफॉर्म रहेगा तो सिंक्रोनाइज वे में काम कर पाएगा। कोई भी स्प्यूरियस एक्ट नहीं होना चाहिए प्रोटेक्शन सिस्टम, मतलब सब कुछ सही है फिर भी प्रोटेक्शन एक्ट हो गया और उसने किसी भी ट्रांसमिशन लाइन को ट्रिप कर दिया या फिर जनरेटिंग स्टेशन को आउट कर दिया, तो उस तरह की चीज़ें नहीं होनी चाहिए। तो इसके लिए भी स्टडी के लिए हमारे पास यूनिफॉर्म प्रोटेक्शन प्रोटोकॉल रहेगा तो उससे काफ़ी सारी हेल्प मिलती है। साथ ही साथ जो ऑडिट वाला काम होता है, अब ऑडिट में क्या होता है कि किसी भी एक सिस्टम को अगर हमको चेक करना है तो हमको उसके एक्सपर्ट चाहिए रहते हैं। तो अगर हमारे पास यूनिफॉर्म प्रोटोकॉल्स रहेगा तो हम किसी एक स्टेशन का या फिर किसी एक इलेक्ट्रिकल सिस्टम का मेन पावर यूज़ कर सकते हैं किसी दूसरे सिस्टम के प्रोटेक्शन सिस्टम को चेक करने के लिए। तो बेसिकली ये कुछ एडवांटेज होते हैं यूनिफॉर्म प्रोटोकॉल्स के। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जो भी यूजर्स कनेक्टेड है ग्रिड से, उनके जो इलेक्ट्रिकल प्रोटेक्शन सिस्टम है उसमें क्या क्या चीज़ें अवेलेबल होनी चाहिए, मतलब की रिक्वायरमेंट्स उसकी क्या होना चाहिए उस इलेक्ट्रिकल प्रोटेक्शन सिस्टम से। तो वो बेसिकली जो इलेक्ट्रिकल प्रोटेक्शन सिस्टम किसी यूजर ने लगा रखा है वो इफेक्टिव होना चाहिए, वो एक तरीके से सिक्योरिटी गार्ड की तरह काम करना चाहिए उसके जो पावर सेटअप है उसके लिए, मतलब कोई फॉल्ट आ रहा है तो उसको आगे एक्सटेंड नहीं करना चाहिए करना चाहिए। जो इलेक्ट्रिकल सिस्टम है उसका रिलायबल होना चाहिए, क्विक होना चाहिए और एक्यूरेट होना चाहिए। जो प्रोटेक्शन सिस्टम डिजाइन किया गया है वो एज पर गाइडलाइन होना चाहिए सीएई का, और जो भी relevant guidelines technical time to time आता है उनके हिसाब से। तो इन जनरली जो हमारे पास गाइडलाइंस एक अवेलेबल है, जैसे सीएई का technical standard for construction and connectivity, CAE grid standards regulation 2010, CAE technical standards for communication and जो भी बाकी की हमारे पास सीएई की गाइडलाइंस है उसके हिसाब से इस प्रोटेक्शन सिस्टम को डिजाइन होना चाहिए। अगर कोई प्रोटेक्शन सिस्टम फेल हो जाता है तो उस केस में क्या होता है, तो अगर कोई सिस्टम प्रोटेक्शन सिस्टम फेल हो जाता है तो उस टाइम पे बैकअप प्रोटेक्शन को एक्ट होना है। तो बेसिकली बैकअप बैकअप प्रोटेक्शन का यहाँ पे प्रोविजन दिया गया है कि हाँ, अगर आपके पास हमेशा दो प्रोटेक्शन सिस्टम होने चाहिए, जिससे कि एक अगर फेल होता है जो कि चांसेस रहते हैं तो दूसरा सर्विस में आ जाएगा और वो जो फॉल्टी हमारा एलिमेंट है उसको आइसोलेट कर देगा रिमेनिंग इलेक्ट्रिकल सिस्टम से। तो जो भी हमारे पास ये प्रोटेक्शन प्रोटोकॉल्स है, इसकी इसको डेवलप करने के लिए, इसको रिवाइज करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके पास है, और अगर कोई चेंजेस आता है तो उस चेंजेस को इम्प्लीमेंट करना और उसको अप्रूव करने का रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन है। तो बेसिकली जो RPC होते हैं पर्टिकुलर रीजन के, उनके पास ये सब अथॉरिटी होती है कि वो उसको जो प्रोटेक्शन प्रोटोकॉल है उसको डेवलप कर सकते हैं, उसको रिवाइज कर सकते हैं, और अगर कुछ चेंजेस अगर उसमें आते हैं तो उसको इम्प्लीमेंट करना और उसको अप्रूव करने का काम RPC करते हैं। बट वो काम ये सिंगल हैंडेडली नहीं करते हैं, वो जो भी स्टेक होल्डर्स और होल्डर्स होते हैं उनके उनके साथ कंसल्टेशन करके और जो भी एज पर जो सीएई की गाइडलाइंस है, जो भी स्टैंडर्ड्स है, उनको फॉलो करके ये काम किया जाता है। जो हमारा प्रोटेक्शन प्रोटेक्शन सिस्टम है उसका ऑडिट ऑडिट का पर्पस क्या है और वो कितने टाइम में होनी चाहिए। तो बेसिकली किसी भी ऑडिट का सिंपल सा पर्पस यही रहता है कि जिस चीज़ की ऑडिट की जा रही है वो प्रॉपर फंक्शन कर रहा है या नहीं। तो अगेन हमारा भी यहाँ पे सेम है कि अगर प्रोटेक्शन सिस्टम की हम चेकिंग कर रहे हैं तो वो इफेक्टिव और रिलायबली वर्क कर रहा है या नहीं, हमको यही चेक करने के लिए उस ऑडिट को किया जाता है। तो बेसिकली इस तरीके की जो ऑडिट्स होती है इसमें दो तरीके की ऑडिट होती है, इंटरनल और एक्सटर्नल। तो जो इंटरनल ऑडिट्स है मतलब वो with in the close boundary he audit होता है। मतलब हो सकता है कि किसी, अगर हम एक एग्जाम्पल बात करते हैं, किसी एक सब स्टेशन हमारे पास, तो उसी सब स्टेशन की अगर हमको ऑडिट करना है तो किसी दूसरे उसी कंपनी या फिर उसी बाउंड्री में जो दूसरे मैन पावर हमारे पास अवेलेबल है जिसको उस सिस्टम का आइडिया है वो उसकी ऑडिट कर लेंगे, वो जो कि इंटरनली होगा। और थर्ड पार्टी ऑडिट क्या होता है, मतलब कोई बाहर से हमने किसी दूसरी कंपनी को या फिर किसी दूसरी एजेंसी को हायर किया है कि वो आके ऑडिट करेगा। तो इंटरनल और और एक्सटर्नल दो तरह की ऑडिट होता है। तो इंटरनल तो साल में एक बार होनी चाहिए और जो भी अगर उसमें कोई इश्यूज आते हैं तो उसको RPC को बताना चाहिए।
और जो थर्ड पार्टी मतलब जो दूसरी पर है हमारे पास एक्सटर्नल ऑडिट, उसके लिए बताया गया है कि अगर 220 केवी से ज़्यादा का सिस्टम है अगर, या फिर नॉर्थ ईस्ट रीजन की अगर हम बात करें तो 132 केवी का, तो हर पाँच साल में एक बार थर्ड पार्टी ऑडिट होना चाहिए। बिफोर बिफोर ऑडिटिंग RPC से एक बार एडवाइस ले लेनी चाहिए। कौन कौन से परफॉर्मेंस इंडाइसेस है जो हर हर मंथ जो भी यूजर्स है उनको सबमिट करना पड़ते हैं RPC के पास में। तो बेसिकली जो प्रोटेक्शन सिस्टम है इसको आ, सही तरीके से ये वर्क कर रहा है कर रहा है, तो इसके लिए इन्होंने कुछ इंडाइसेस बनाए हैं जैसे कि डिपेंडेड डिपेंडेबिलिटी, सिक्योरिटी और रिलायबिलिटी। तो ये तीन तरीके के हमारे पास इंडाइसेस है। इनसे आइडिया लगाया जाता है कि किसी भी सिस्टम का प्रोटेक्शन सिस्टम वर्क कर रहा है या नहीं। तो हर मंथली यूजर्स को यह सबमिट करना होता है RPC के बाद, RPC इनको रिव्यू करता है और इससे आइडिया लगता है कि वो वहाँ का इलेक्ट्रिकल प्रोटेक्शन सिस्टम वर्क कर रहा है या नहीं। अगर कोई यूज़र है वो फेल हो जाता है उसके प्रोटेक्शन प्रोटोकॉल्स को फॉलो करने में, तो क्या नेक्स्ट एक्शन क्या होगी? तो जो भी RPC है, अगर RPC को पता चलता है कि ये पर्टिकुलर यूज़र है उसने प्रोटेक्शन प्रोटोकॉल्स में विद इन द टाइम लिमिट उसने फंक्शन नहीं किया उसके अकॉर्डिंग, तो वो क्या करेगा, वो कंप्लीटली उसकी स्टडी करेगा किस तरीके का फेलियर हुआ है, तो उसको वह कंप्लीटली डिटेल्स को लेके कमीशन के पास जाएगा कि अब फिर उसके बाद कमीशन डिसाइड करेगा कि उसको किस तरीके से पेनलाइज करना है, उसको मॉनेटरी पेनलाइज करना है या फिर कोई और तरीके का मीडियम यूज़ करना है पेनलाइज करने के लिए। जो हमारा Protection Protocol है इससे रिलेटेड एक स्कीम है, मतलब सिस्टम प्रोटेक्शन स्कीम। इसका मतलब क्या है? तो बेसिकली SPS, इसका यह मतलब होता है कि जो भी हमारे हम डाटा, अब जैसे कि प्रोटेक्शन एक्ट कब करेगा, जब कोई वैल्यू है, मतलब कोई मेजर्ड वैल्यू है वो आउट ऑफ द रेंज जाएगी या फिर वो बियॉन्ड द लिमिट अगर ऑपरेट करेगी, तो जो भी मेजरमेंट हम कर रहे हैं उसमें हमेशा रिडंडेंसी होनी चाहिए। जैसे कि हम बात करें, हम यहाँ इस लाइन में अगर वोल्टेज मेजर कर रहे हैं तो हमारे पास एक रिडंडेंट ये हमारा वोल्ट मीटर हो गया, तो हमारे पास एक अगेन एक लाइन और होना चाहिए वोल्ट मीटर की, मतलब हमारे पास दो मेजरमेंट पॉइंट होने चाहिए, दो मेजरमेंट की हमारे पास फैसिलिटी अवेलेबल होनी चाहिए, जिससे कि अगर ये कभी फेल भी होता है तो ये वर्क करेगा। तो SPS ये बोलती है कि जो भी हम सिग्नल को मेजर कर रहे हैं उसके लिए हमारे पास एक रिडंडेंट लाइन होना चाहिए, एज वेल एज जो भी ये जो जो भी इसने मेजरमेंट किया, अब उसको कम्युनिकेशन करने के लिए भी हमारे पास जो है वो दो चैनल होना चाहिए कि अगर एक चैनल फेल होता है तो दूसरा चैनल उस टाइम पे आके सर्विस में आ जाएगा। तो बस SPS स्कीम का ये मतलब है कि जो भी हम सिग्नल को मेजर कर रहे हैं उसमें रिडंडेंसी होनी चाहिए और एज वेल एज जो कम्युनिकेशन पाथ है उसमें भी रिडंडेंसी होनी चाहिए। जो load flow और डायनामिक्स है इस तरीके की स्टडीज़ को इंपॉर्टेंट होती है, या जो हमारी S P S system protection scheme से इसके इसके पैरामीटर और इसके फंक्शन को चेक करने के लिए, तो ये कितना टाइम में होनी चाहिए? तो ये बेसिकली साल में एक बार होनी चाहिए, बट इसको यूजर्स को करने के पहले RPC और जो आरएलडीसी या फिर जो एनएलडीसी है उनसे एक बार डिस्कशन करना चाहिए।
तो अगर कोई भी SPS जो हमारा मतलब System Protection Scheme है, अगर वो एक्ट होता है, अब यहाँ पे SPS का एक्ट होने का मतलब क्या होता है? SPS का एक्ट होने का मतलब होता है कि अगर मान लो कोई भी फॉल्ट आया था तो SPS ने रिस्पॉन्ड किया है और उस पावर सिस्टम को बचाने के लिए नेसेसरी एक्शन लिया है। जैसे कि मान लीजिए किसी इलेक्ट्रिकल एलिमेंट को उसने ट्रिप किया है या फिर आइसोलेट किया है, तो SPS ऑपरेशन का मतलब ये होता है। तो अगर कोई इस तरह का इवेंट होता है तो उस टाइम पे नेक्स्ट क्या होगा? तो उस टाइम पे जो यूजर्स और जो वहाँ पर यहाँ पे जो स्टेट लोड डिस्पैच सेंटर्स है वो immediately within the three days वो एक रिपोर्ट रिपोर्ट बनाएँगे। उस रिपोर्ट को आगे वो जो वहाँ का RPC है उसमें सबमिट करेंगे, जिससे कि उस फॉल्ट को स्टडी किया जा सके, जिससे कि वो वापस से रिपीट ना हो और उसमें क्या फॉल बैक रहा है वो उसको चेक कर सके। अब जो भी यूजर्स हैं उनको जो वहाँ का रिकॉर्डिंग इंस्ट्रूमेंट्स है तो उससे रिलेटेड क्या गाइडलाइंस है या फिर क्या रिक्वायरमेंट्स है जो फुलफिल करना चाहिए। तो जो यूजर्स है उनको जो उनके रिकॉर्डिंग इंस्ट्रूमेंट्स है, मतलब जो भी इलेक्ट्रिकल पैरामीटर्स के रिकॉर्डिंग इंस्ट्रूमेंट्स है, जैसे कि डिस्टर्बेंस रिकॉर्डर हो गया, इवेंट लॉगर हो गया, वो सबको अच्छी वर्किंग कंडीशन में होना चाहिए, just for the name sake नहीं होना चाहिए। अगर मान लीजिए जो भी हमारा डिस्टर्बेंस रिकॉर्डर है उसमें टाइम सिंक्रोनाइजेशन होना चाहिए, मतलब जैसे कि टाइम सिंक्रोनाइजेशन का मतलब ये है कि अगर वो कोई भी वैल्यू का अगर नोट कर रहा है तो नीचे टाइम होना चाहिए कि हाँ ये जीरो जीरो आवर्स पे था, ये जीरो पॉइंट वन आवर्स पे, मतलब टाइम के साथ उस इवेंट की वैल्यू होनी चाहिए। तो यहाँ पे टाइम सिंक्रोनाइजेशन का मतलब ये होता है। और जो फॉर्मेट है वो स्टैंडर्ड होना चाहिए, ऐसा नहीं कि जितना टाइम का रेजोल्यूशन उसमें स्टैंडर्ड्स डिफाइन किया गया है उसी के हिसाब से होना चाहिए। तो ये सब जो गाइडलाइंस है ये कहाँ पे मिलेंगे स्टैंडर्ड, ये सब वहाँ का जो रिस्पेक्टिव रीजनल पावर कमिटीज है, RPC है, वो टाइम टू टाइम इसको गाइडलाइन को इशू करते हैं कि इसके हिसाब से आपके स्टैंडर्ड्स होने चाहिए। अब जो टाइम सिंक्रोनाइजेशन है इसको वेरी इसको वेरीफाई भी करना है। अब ये काम किसका है? ये वहाँ के आरएलडीसी का है कि ये जो टाइम सिंक्रोनाइजेशन है इसको वेरीफाई किस तरीके से करना है। ये फेज मेजरमेंट यूनिट जो कि पीएमओ या फिर जो स्केडा है हमारा supervisory control and data acquisition system, उसके जो इवेंट लोकर लॉगर्स है उसके थ्रू इस टाइम सिंक्रोनाइजेशन को क्रॉस चेक किया जा सकता है कि हाँ ये जो टाइम सीक्वेंस, ये जो टाइम सिंक्रोनाइजेशन नोट डाउन कर रहा है पर्टिकुलर वैल्यू का, पर्टिकुलर इवेंट का, वो सही है या नहीं। Non compliant disturbance recorder should be identify as the discussed and during the RPC meeting. अगर कोई इस तरह का हमारे पास डिस्टर्बेंस रिकॉर्डर है जो कि कंप्लायंस फॉलो नहीं कर रहा है तो उसको RPC मीटिंग में डिस्कस किया जाना चाहिए कि उसके ऊपर क्या किस तरीके का एक्शन लिया जाए। तो इन समरी अगर हम बात करें कि Chapter 4 क्या है, तो बेसिकली Chapter 4 हमारा आ, हमारे ग्रिड के जो रिलायबल और सेफ ऑपरेशन के लिए जो भी इलेक्ट्रिकल सिस्टम है उस सिस्टम की सेफ्टी को इंश्योर करने के लिए जो नेसेसरी प्रोटेक्शन है उनसे डील करता है। तो उन प्रोटेक्शंस का कितने टाइम में, उन प्रोटेक्शन की सेटिंग्स क्या होनी चाहिए, उन प्रोटेक्शन की ऑडिट्स किस तरीके से होनी चाहिए, उस प्रोटेक्शन सिस्टम में अगर कुछ चेंजेस करना है तो वो कौन करेगा, उसको इम्प्लीमेंट करेगा। तो इस तरीके की चीज़ों को यहाँ पे डिस्कस किया गया है। तो यह इन शॉर्ट अगर हम बात करें तो RPC को यहाँ पे बहुत सारी रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है, जैसे कि जो Protection Protocol है उसको डेवलप करने का काम है, और जो डाटा सेंट्रलाइज डेटाबेस बनाने का काम है RPC का, क्यों? जिससे कि जो हमारा प्रोटेक्शन सिस्टम कॉमन और यूनिफॉर्म है, तो एक डाटा को हम यूज़ कर सकते हैं दूसरे डाटा दूसरी जगह के सिस्टम के इम्प्रूवमेंट के लिए। तो ये सब काम RPC का है। जो अगर कोई फेलियर होता है तो उस टाइम पे स्टडी करना या फिर जो और भी एग्जिस्टिंग सिस्टम है उसमें इंप्रूवमेंट के लिए स्टडीज़ करने का काम भी RPC का है। अगर कहीं पे कुछ सजेशन देना है या फिर कोई एडवाइस करना है प्रोटेक्शन से रिलेटेड तो वो काम भी RPC को दिया गया है। तो यूजर्स के साइड से क्या एक्सपेक्टेशन है यहाँ पे? यूजर की साइड से ये है कि वो उसकी इंटरनल ऑडिट्स कर सके, third party audits time to time कर सके, साथ ही साथ जो भी उसके रिकॉर्डिंग इंस्ट्रूमेंट्स है उनको अपडेट रखे और उनका टाइम सिंक्रोनाइजेशन है उनको अच्छे से check करे। अब यहाँ पे जो SPS स्कीम थी उसमें क्या था, उसका बेसिक कोर ये था कि जो भी मेजरमेंट हम कर रहे हैं किसी भी इलेक्ट्रिकल पैरामीटर का तो उसकी रिडंडेंसी होनी चाहिए मेजरमेंट की, एज वेल एज जो कम्युनिकेशन पाथ है वो भी रिडंडेंट होना चाहिए। तो ये इसकी एक जो Protection Protocol की समरी थी। तो ये था मेरा वीडियो IEGC regulation 2023 का Chapter 4 का Protection Code का। तो आज के लिए इतना है, thank you.